दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, आज इस वीडियो के अंदर हम आपको सिखाएंगे, अगर आप अपने फ़ोन में आप sdcard डालते हैं यानी कि memory card डालते हैं और वहां पर आपके सामने कुछ इस तरीके से आ जाता है, जैसा कि आप यहां पर देख पा रहे होंगे कि हमारे फ़ोन में इस तरीके से हमारा sdcard सपोर्ट नहीं कर रहा है और वहां पर ये कुछ लिख कर आ जाता है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। या हम यहाँ से बैक आते हैं और अपने हम फाइल में जाते हैं। फाइल में जाने के बाद अभी आपको देखने को मिल जाएगा कि हमारे फाइल में भी हमारा जो यहाँ पर memory card है, sdcard है, वो शो नहीं हो रहा है। तो हम अपने फाइल पर क्लिक करेंगे, हम यहाँ से कट करते हैं, फाइल पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखेंगे कि हमारा यहाँ पर कोई भी memory card show नहीं हो रहा है। तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व करेंगे और कैसे आपका जो sdcard है वो आपके फ़ोन में आएगा, तो आपको यहाँ पर ध्यान से देखना है। इसमें आपको कुछ यहाँ पर फॉलो करना पड़ेगा और इसका कुछ रीजन होता है वो भी मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले हम आपको बताते हैं रीजन, यानी कि इसका रीजन ये होता है कि कभी-कभी जो आप अपना memory card यहाँ पर डालते हैं, डालने के बाद क्या होता है कि वो अच्छे से नहीं पढ़ पाता है, जिसकी वजह से आपका memory card आपका सपोर्ट नहीं करता है। हो सकता है कि आपका उल्टा पड़ गया हो, तो अच्छे से देखकर आपको memory card डाल देना है। उसके बाद आपको चेक करना है कि आपका पकड़ रहा है यानी कि आ रहा है या नहीं। उसके बाद भी अगर आपका memory card show नहीं होता है तो आपको क्या करना है कि अपना memory card बाहर निकालना है। बाहर निकालने के बाद आपको सूती कपड़ा लेना है, जैसे कि आप अपना बनियान ले सकते हैं। आपको एक सूती कपड़ा लेना है और सूती कपड़े में हल्का सा आपको पेट्रोल यानी कि एक दो बूंदे पेट्रोल की डाल देना है और उसके बाद अपने सिम यानी कि जो आपका memory card है उसे अच्छे से आप साफ करिए। साफ करने के बाद आप डाल दीजिए, आपका memory card आ जाएगा। अगर फिर भी नहीं आता है, जैसे मैंने ये सारा कुछ करके देखा तो फिर भी हमारा यहाँ पर नहीं आ रहा है, तो इसका मतलब क्या है कि आपका फ़ोन में जो आपका memory card पड़ा हुआ है उसमें कुछ एरर आ चुका है या आपके memory card में आपके वायरस बहुत से बहुत आ चुके हैं। तो आपको अपने memory card को आपको फॉर्मेट करना होगा, यानी कि पूरी तरीके से आप उसे एक बार रीसेट कर देंगे, फॉर्मेट कर देंगे तो उसमें जो भी भरा हुआ है वो आपका डिलीट हो जाएगा। तो आप या तो किसी नज़दीकी आप शॉप में जाकर वहाँ से फॉर्मेट करा सकते हैं, या आप अपने फ़ोन से ही कर सकते हैं, या आप अपने लैपटॉप में कनेक्ट करके आप वहां से भी फॉरगेट कर सकते हैं फॉर्मेट। तो हम इस पर टच करेंगे। टच करने के बाद अभी यहाँ पर देखने को मिलेगा फॉर्मेट यहाँ पर आ जाएगा। अब यहाँ से आपको इरेज फॉर्मेट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपका memory card यहाँ से फॉर्मेट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो हम यहाँ से इसे अभी बैक कर लेते हैं, हम अभी इसे फॉर्मेट नहीं करेंगे, बाद में कर लेंगे। आपको फॉर्मेट कर लेना है। जब आप फॉर्मेट कर लेंगे उसके बाद आपका जो memory card होगा वो आपके फ़ोन में पकड़ना स्टार्ट कर देगा। अगर बाई चांस अभी भी नहीं आता है आपके फ़ोन में तो आपको यहाँ पर क्या करना है, जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है अपडेट। तो हम यहाँ पर सर्च करेंगे अपडेट, तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं अपडेट। जैसे आप लिखेंगे अपडेट तो आपके सामने एक सेटिंग आ जाएगा अपडेट के नाम से। जैसे कि हम यहाँ पर सर्च करते हैं अपडेट तो हमारे सामने आ जाएगा सिस्टम या सॉफ्टवेयर अपडेट। आप इस पर टच करिए। इस पर टच करने के बाद यहाँ से आपको चेक करना है कहीं ऐसा तो नहीं कि आपके फ़ोन में एक नया अपडेट आया हो जिसकी वजह से आपके फ़ोन में आपका memory card काम नहीं करता है। तो यहाँ पर देखेंगे नो अपडेट अवेलेबल, यानी कि हमारे फ़ोन में अभी यहाँ पर अपडेट नहीं आया है। हो सकता है कि आपके फ़ोन में आया होगा, जैसे हमारे केस में हमारे इस फ़ोन में अपडेट आया हुआ है। तो हम यहाँ पर अपना सेटिंग ओपन करेंगे।
यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा a software update is available, यानी कि हमारा इसमें अपडेट आया है। तो अपडेट पर क्लिक करेंगे और यहाँ से अपने फ़ोन को आप अपडेट करिए, डाउनलोड करिए, इंस्टॉल करिए, आपका अपडेट हो जाएगा। और अपडेट करने से कोई भी डेटा डिलीट नहीं होता है। उसके बाद आपका memory card अच्छे से यहाँ पर काम करेगा। अगर आपका फिर भी memory card काम नहीं करता है तो इसका मतलब है कि आपका memory card जो है वो आपका ख़राब हो चुका है और अब आपका memory card काम नहीं करेगा। तो ये कुछ स्टेप आप फॉलो करिए, आपका memory card सही हो जाएगा। अगर नहीं होता है तो इसका मतलब है कि आपका memory card ख़राब हो चुका है और ये अब आपका सही भी नहीं होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो के लिए इतना ही और वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।